Rajasthan में हाल के सालों में paper leak घोटाले ने राजनीतिक और सामाजिक माहौल को हिलाकर रख दिया है। वर्षा बिश्नोई का नाम इसी घोटाले से जुड़ा है। इस पूरे मामले को अगर साधारण भाषा में समझें तो यहाँ कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं। Rajasthan में नौकरी की भर्ती परीक्षाओं में paper leak होने की घटनाओं ने प्रदेश के हजारों युवाओं के भविष्य को खतरे में डाल दिया है। ये घोटाले अक्सर राजनीतिक और प्रशासनिक व्यवस्था की कमजोरियों को उजागर करते हैं। वर्षा बिश्नोई जैसे लोग इन घोटालों के मुख्य किरदार होते हैं, जो पैसों और पावर का इस्तेमाल कर इन घोटालों को अंजाम देते हैं। वर्षा बिश्नोई लंबे समय से फरार थीं और पुलिस उन्हें पकड़ने में असफल रही थी। इससे यह साफ होता है कि ऐसे लोग अपनी पहचान छिपाने और कानून से बचने के लिए अत्यधिक चालाकी से काम करते हैं। वर्षा कोटा के कोचिंग इलाकों में एक नकली पहचान के साथ रह रही थीं, जो यह दिखाता है कि घोटालेबाज कैसे सामान्य जनता के बीच छिप जाते हैं। इस तरह के घोटाले अक्सर राजनीतिक रूप से संवेदनशील होते हैं। Rajasthan की राजनीति में यह मुद्दा बड़ा बन जाता है क्योंकि राज्य में पहले से ही बेरोजगारी और नौकरियों की कमी के मुद्दे बड़े चुनावी विषय रहे हैं। Paper leak जैसे घोटाले विपक्ष के लिए सत्ता पक्ष पर निशाना साधने का एक मजबूत हथियार बन जाते हैं। वर्षा बिश्नोई को पकड़ने के लिए ऑपरेशन डॉक्टर फिक्सिट चलाया गया था। यह नाम इसलिए रखा गया क्योंकि वर्षा का नाम भी वर्षा बारिश है और फिक्सिट का मतलब होता है किसी चीज को ठीक करना, जैसे बारिश से हुई लीकेज को ठीक किया जाता है। इससे यह साफ है कि पुलिस को इस ऑपरेशन में लंबी तैयारी करनी पड़ी। वर्षा बिश्नोई सिर्फ एक आम घोटालेबाज नहीं थी, बल्कि तकनीकी रूप से बहुत ही होशियार थीं। मोबाइल और सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर वह पुलिस से बचती रही। इस प्रकार के अपराधी तकनीक का सही उपयोग करके अपनी गतिविधियों को छिपा लेते हैं, जिससे पुलिस के लिए उन्हें पकड़ना मुश्किल हो जाता है। इस तरह Rajasthan की राजनीति में ऐसे घोटाले न केवल प्रशासनिक ढांचे की कमजोरी को उजागर करते हैं, बल्कि राज्य की जनता के बीच अविश्वास और असंतोष भी पैदा करते हैं।